Hey guys, welcome back to my channel. और बताइए दोस्तों, कैसे हो आप सब? आशा करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। सो फ्रेंड, आज की वीडियो में लेके आ चुकी हूँ अपना इवनिंग टू नाइट रूटीन है। तो इसमें मैं आपको काफ़ी कुछ दिखाने वाली हूँ। सो फ्रेंड, आप मेरी वीडियो में लास्ट तक बनी रहिएगा और वीडियो पसंद आती तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर ना तो सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। और प्लीज़ फ्रेंड फुल सपोर्ट करिए। बहुत सारे लोगों के कमेंट स्पैम में जा रहे हैं, कुछ लोग लाइक नहीं करते, तो प्लीज़ जो भी सपोर्ट बना के रखे वो प्लीज़ अच्छे से बना के रखिए और सपोर्ट करती रहिए और आप भी सपोर्ट लेते रहिए मेरा। तो चलिए फ्रेंड, अब मैं आ गई हूँ किचन में। तो देखिए आज मैं बना रही हूँ मोमोज़। तो सडन मेरा मोमोज़ खाने का मन था, तो मार्केट वाला तो इस समय आपको पता ही है कि कैसा टाइम चल रहा है, तो इसी की वजह से मैं घर पे बना रही हूँ। तो जैसा कि फ्रेंड आपने देखा है, मैंने पत्ता गोभी, गाजर है, प्याज है और शिमला मिर्च है, इन सबको मैंने कद्दूकस किया था, कट भी किया था और मैंने अदरक लहसुन का पेस्ट लिया हुआ है। थोड़ी सी मैंने धनिया पत्ती डाल ली थी, वो टेस्ट के अकॉर्डिंग आप धनिया ना डालना चाहो तो आप उसे कट कर सकते हो, यानी कि आप उसे स्किप कर सकते हो। तो मैंने क्या किया था, तो एक चम्मच मैंने लिया था कुकिंग ऑयल, फिर मैंने पहले अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दिया था और मैंने फिर डाल दिया प्याज। प्याज को भी मैंने हल्का सा कुक किया, उसके बाद मैंने शिमला मिर्च डाली, फिर मैंने गाजर डाल लिया और गाजर को भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फिर इसके बाद मैं डाल लूँगी बंदा। तो बंदा डाल के और फिर इसको मिक्स करके मैं अभी इसे कुछ देर तक कुक करूँगी। फिर इसके बाद मैं डालूँगी काली मिर्च और नमक, बस इतना ही डालेंगे और कुछ नहीं डालेंगे। तो मैंने क्या काली मिर्च को ना इस ओखली में क्रश किया था, तब मैं डाल रही हूँ और एक चम्मच नमक डाला है। तो फ्रेंड बस इतना ही डालना, इसके अलावा और कुछ डालने की ज़रूरत नहीं है। तो मैं फ्राई करके बना रही हूँ वेजिटेबल्स को, आप चाहो तो आ, ऐसे ही कच्चा भाई स्टफ़ करके बन बना सकते हो, लेकिन मैंने सब्जियों को थोड़ा सा कुक कर लिया था। इसके बाद इसकी चटनी भी मैं घर पे बना रही हूँ। तो मैंने तीन टमाटर को कट लगाकर पहले वॉश कर लिया था, फिर टमाटर कट लगा के उबाल लिया है। और बॉईल करने के बाद में मैंने दो मिर्च रखी हुई है और अब मैं डाल रही हूँ तीन टमाटर, दो मिर्च है और अदरक है और लहसुन है, ये डाल दूँगी। फिर मैं इसमें नमक डाल दे रही हूँ और बस, और फिर मैं इसे मिक्सी में ग्राइंड कर लूँगी। और मैंने आटा भी लगा लिया है पहले से, तो मैंने आटे में मैंने मतलब मैदा लगाया हुआ है, तो इस मैदे में मैंने सिर्फ मैदा को अच्छे से मार लिया है और मारने के बाद उसमें हल्का सा कुकिंग ऑयल ऊपर से लगा दिया था और कुछ देर रेस्ट के लिए छोड़ दिया था। और अब मैं मैदे की छोटी छोटी सी पूड़ियाँ बना ले रही हूँ और जो मेरी स्टफिंग है वो भी ठंडी हो गई है। तो आपको इसमें पानी लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है, हमारे मोमो बिल्कुल भी नहीं खुलते हैं, तो आप अपने हिसाब से स्टफिंग भरिए। और बस देखिए जिस तरह से मैं इसे फ़ोल्ड कर रही हूँ वैसे आप भी फ़ोल्ड कर लीजिए। तो देखिए इस तरह से फ़ोल्ड करते हुए जाएंगे।
और फ्रेंड, ये मोमोज़ घर पे बनाना बहुत ही ज़्यादा इजी होता है, कोई ज़्यादा झंझट भी नहीं है। मैं फ्राई करके बनाई थी, यानी स्टफिंग मैंने फ्राई करी थी। आप चाहे तो वहाँ जो वेजिटेबल है आप उसको ऐसे ही करके बिना फ्राई करे भी बना सकते हो, तब भी अच्छे बनते हैं। तो देखिए मेरा मोमोज़ बन के रेडी होगा और देखने में कितना इजी और आसान लग रहा है। तो मैंने ये थोड़ा गुजिया के शेप में बनाया, आप गोल भी बना सकते हो, लेकिन मैं ऐसे ही बनाती हूँ। तो मैं आपको बता रही थी कि स्टफिंग अगर आप फ्राई नहीं करना चाहते हो तो आप ऐसे ही बनाइए, आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग है। लेकिन मैं जब भी बनाती हूँ तो फ्राई करके ही बनाती हूँ, क्योंकि जब आप वेजिटेबल्स में आप छोड़ के रखोगे ना तो आप उसमें कभी-कभी वेजिटेबल्स है ना पानी निकाल के कुछ लोग बनाते हैं, कुछ लोग ऐसा ही वेज भर देते हैं, लेकिन मैं इसको थोड़ा सा कुक करके ही बनाती हूँ। तो देखिए इस तरह से फिर से मैंने सेकंड भर लिया और इसी तरह से मैं सारे भर लूँगी। और मोमो घर पे बनाने से सेफ़ भी है और हाइजीन भी मेंटेन रहती है, क्योंकि इस समय बाहर को तो आपको पता है कोविड का टाइम चल रहा है, तो जितना हो सके उतना घर पे ही बना के खाएँ तो ज़्यादा बेटर होता है। तो देखिए इस तरह से मैं और, और भी भर ले रही हूँ। तो देखिए छोटी छोटी सी पूड़ियाँ, और ये पूड़ियाँ मोटी नहीं होनी चाहिए, काफ़ी पतली मैंने पूड़ियाँ रखी हुई हैं, क्योंकि मोमो में जितना पतला आपका जो पूड़ी बनी होती है ना उतना ही अच्छा होता है। तो देखिए इस तरह से फोल्ड कर करके मैं सारे मोमो को भर लूँगी। और याद रखिएगा जिसकी पूरी होती है ना उसे पतला ही रखिएगा, तो पतला रखने से ये होता है ना कि हमारे मोमो काफ़ी ज़्यादा अच्छे लगते हैं। तो देखिए इस तरह से मैं सारे मोमोज़ बना ले रही हूँ। और देखिए सारे मोमो मेरे बन के तैयार हो गए, बस थोड़े से बनाए थे क्योंकि दो लोगों को ये खाना था तो बस इतने ही बना लिए हैं। तो मैंने देखिए भगोने में पानी रख दिया है। और देखिए इस तरह की मेरी ये छन्नी थी, तो मेरे पास ये छन्नी थी ना, तो ये इस तरह का स्ट्रेनर था, तो मैंने इसमें ही रखा था। और और फ्रेंड काफ़ी अच्छे बन गए थे, बस मैंने क्या किया इसमें थोड़ा सा कुकिंग ऑयल लगा दिया था, तो हमारे मोमो बिल्कुल भी नहीं चिपके थे। और मैंने टेन से फिफ्टीन मिनट ही बस रखा था और बहुत ही अच्छे कुक हो गए थे। और मैंने बस इसे ढक के रख दिया। तो देखिए मैंने इसे छन्नी को पलट के नहीं रखा था, तो ऊपर पकड़ने वाला भी था, आप चाहो तो इसे पलट के भी रख सकते हो तो और आपके मोमो आ जाएंगे। तो देखिए इस तरह से मैंने कटोरे की हेल्प से ढक दिया और फिफ्टीन मिनट हमारे हो चुके थे। तो अब मैं इसे ओपन कर रही हूँ। तो फ्रेंड ये देखिए ओपन कर लिया। तो ओपन करने के बाद ये देखिए हमारे मोमोज़ कितने अच्छे बन के तैयार हो गए हैं। और ये देखिए मैं चिमटे की हेल्प से निकाल रही हूँ क्योंकि काफ़ी गर्म है इस समय। तो देखिए इस तरह से चिमटे की हेल्प से निकाल रही हूँ। और आप फ्रेंड आप देखिए हमारा स्ट्रेनर देख रहे हो, उसमें बिल्कुल भी मोमो नहीं चिपके हुए और कितने ईजिली निकल रहे हैं। तो देखिए कितने अच्छे से निकल रहे हैं और एक भी चिपका नहीं है। तो मैंने ग्रीसिंग भी करी हुई थी। और ये देखिए सारे मोमो मेरे कितने अच्छे लग रहे हैं और कितना देखने में यम्मी यम्मी लग रहा है। तो फ्रेंड आइए आप भी हमारे साथ में खाइए। तो देखिए इसके बाद जो बचे हुए थे मैं उसको भी रख दे रही हूँ और इसको भी मैं टेन से फिफ्टीन मिनट ही कुक करूँगी बस। तो देखिए फ्रेंड ये हमारे गर्मा गर्म मोमो रेडी हैं और साथ में चटनी भी मैंने घर पे ही बना ली थी। इसके बाद मोमोज़ वगैरह खा लिए थे, मैंने क्लीनिंग वगैरह कर ली थी। तो हस्बैंड गए थे मार्केट, तो वहाँ से लाए थे ये ग्रोसरी का सामान है, वेजिटेबल्स है। तो देखो जैसे कि आप देख रहे हो तो ये पंचरत्न वाली नमकीन है और ये सारे सामान वो मार्केट से लेके आए थे। तो ब्रिटानिया का टोस्ट है और और साथ में बिट्टू के भी आपको हाथ दिख रहे हैं, क्योंकि बिट्टू जो आए ना वो अपना खाने के लिए देख रहे हैं कि क्या आया है मेरे खाने के लिए। तो ये देखिए फॉर्चून का रिफाइंड ऑयल है, ये केक है, तो ये सब लेके आए हुए थे हस्बैंड। तो ये देखिए बिट्टू आ रहे हैं और अपना देख रहे हैं गुड्डे का बिस्किट है। तो अब देखो बिट्टू डुगू लेके अब एक चले जा रहे हैं। <laughs> तो बस वो अपने खाने के लिए सोचा करते हैं। और ये देखिए ये चिंग्स की मैंने मंगाई हुई चटनी, तो चिली सॉस है और ग्रीन चिली है। और मैंने पूजा करने के लिए ऐसे ही रुई मंगाई हुई थी, ख़त्म हो गई थी कि टमाटो केचप है। और I think मैंने इसे चावल है, क्योंकि मैंने चा एक किलो ही चावल मंगाए हुए थे, क्योंकि हम लोग सर्दियों में चावल कम खाते हैं, हम लोग वैसे भी चावल बहुत ही कम खाते हैं। शेज़वान चटनी थी और वो दो चीनी मंगाई हुई थी। सब्जियों में हमारे पास ये देखिए मैं मंगाई हुई थी, आ, शायद बथुआ है और गोभी है, मटर है, तो ये सारी सब्जियाँ थी। हरी मिर्च थी, गाजर थी। तो मैं मैंने गाजर का वीडियो ऑलरेडी अपलोड कर दिया है और वीलॉग काफ़ी लेट हो रहा है, तो मैंने गाजर का हलवा भी बनाया था तो वो भी अपलोड कर दिया। तो देखिए मिर्ची मंगाई थी, गाजर था, अदरक था, गोभी है, मशरूम है, मटर है और बथुआ है, धनिया है। तो ये सारा हमारा वेजिटेबल है। और ये देखिए सारा ग्रोसरी का सामान मेरा। और अब मैं बनाऊंगी फ्रेंड matar mushroom, और इसके साथ साथ मैं बना रही हूँ रायता, boondi का रायता, matar mushroom और इसके साथ और रोटी और चावल। तो ये हमारा रात का डिनर है। और देखिए तो मैं जो छोटे मोम हैं मशरूम उसके मैं दो टुकड़े कर रही हूँ, जो बड़े मशरूम हैं उसको मैं बना उसके चार टुकड़े कर रही हूँ। तो देखिए इस तरह से मैं सारे मोमोज़ और ये मशरूम को कट कर ले रही हूँ। और इससे पहले भी मैंने मशरूम को फ्रेंड और पानी में दो पानी दो बार और पानी में धुल लिया था। इसके बाद ये हमारा तीसरी बार का पानी, तो अब मैं मशरूम को कट कर रही हूँ। तो देखिए इस तरह से सारे मशरूम को कट कर लिया है मैंने। तो ये मशरूम हमारा ढाई सौ ग्राम मशरूम है। तो देखिए और ये प्याज को मैं ऐसा ही रफली चॉप कर रही हूँ और मैं इसका बनाऊंगी पेस्ट। तो देखिए मैं ये प्याज काट के डाल रही हूँ। तो मैंने दो प्याज लिए हुए थे और ये ग्रीन चिली है तो चार ग्रीन चिली ले ली थी। और ऐसा ही अदरक है, लहसुन है, इन इन वेजिटेबल्स को मैंने दो से तीन बार पानी में वॉश कर लिया था, तब मैंने पीस रही हूँ। और ये देखिए अदरक, ये हमारी लहसुन है, लहसुन भी हमारे थे बारह बारह से तेरह कलियाँ लहसुन थे, अदरक है। दूसरी तरफ़ मैंने मटर को बॉईल करने के लिए रख दिया हुआ है, गैस हमारी खाली थी, अभी पेस्ट नहीं बना हुआ। तो देखिए मैंने चावल को अच्छे से साफ़ करके और मैंने रख दिया गैस पे। तो हमारा एक तरफ़ मटर बॉईल हो रही है और दूसरी तरफ़ हमारे चावल भी पक रहे थे। तो ये देखिए हमारा पेस्ट भी बन के रेडी हुआ है। अब मैं मशरूम को हल्का सा फ्राई कर ले रही हूँ। तो बिल्कुल ये मशरूम की सब्ज़ी जैसे हम लोग मटर पनीर बनाते हैं बिल्कुल सेम उसी तरह से बनी हुई है। तो देखिए मैंने मशरूम को हल्का हल्का फ्राई कर लिया था और काफ़ी टेस्टी बनती है, आप भी ट्राई करिएगा और अपना कमेंट मुझे ज़रूर छोड़िएगा। तो देखिए मैंने मशरूम को फ्राई कर लिया था और अब उसी तेल में मैंने डाल दिया है जीरा और ये देखिए अदरक, लहसुन, मिर्च का पेस्ट है तो वो मैं डाल दे रही हूँ। और अब इसको अच्छे से कुक करेंगे और जब तक पकाएँगे, जब तक हमारा जो है ना प्याज अच्छे से पक ना जाए। तो देखिए प्याज हमारा अच्छे से पक गया है और टमाटर भी पक गया। तो अब मैं इसमें डाल दे रही हूँ फ्रेंड, इसमें मसालों में था धनिया थी और मिर्च है और गरम मसाला, ये सारे मसाले थे, नमक सारा मिक्स करके मैंने डाल दिया। और अब मैंने मस, मशरूम और मटर डाल दिए, उसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब बस थोड़ा सा पानी डाल के कुक करेंगे क्योंकि मटर हमारी ऑलरेडी पहले से बॉईल थी और मटर भी हमारे पके हुए हैं और जो हमारे मशरूम है वो ऑलरेडी तेल पे पक चुके थे, तो ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। और अब मैंने देखी ये अमूल का दही लिया हुआ है, तो ये डब्बी वाला दही था, अमूल का सादा वाला। तो देखिए मैंने इसको अच्छे से चम्मच से फेंट लिया था, तो जो कितना गाढ़ा है। तो अब मैं इसमें थोड़ा सा पानी डाल दूँगी। और ये देखिए मैंने नमक रखा हुआ है इस पास में ही, तो मैं टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और मिर्च डाल दे रही हूँ, लाल मिर्च। बस फ्रेंड इतना ही डालना है, इससे ज़्यादा डालने की ज़रूरत नहीं है, बहुत अच्छा बनता है। तो आपको रायता मसाला और गरम मसाला कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं है, आप बस नमक और लाल मिर्च डालेंगे, बहुत अच्छी बन जाएगी। और अब मैंने इसमें डाल दी है बूंदी। तो ये जो बूंदी है ना, ये करी पत्ते वाली बूंदी, तो अब आप देखो ये कितना अच्छा लग रहा है। दूसरी तरफ हमारा ये मशरूम है, ये भी काफ़ी अच्छे से पक चुका है। तो ये मशरूम को भी हम अच्छे से मैंने पक गया, बस इसे बंद करना था, तो मैंने इसमें डाल दिया धनिया पत्ती। और अब बस बिल्कुल मैंने पहले डाल दिया था कसूरी मेथी और अब गैस बस मैं धनिया पत्ती डाल के और इसको बंद करके रख दूँगी। तो ये देखिए हमारा matar mushroom रेडी है। तो ये देखिए कितना खा यम्मी लग रहा है देखने में। तो आज का हमारा लंच बहुत ही ज़्यादा अच्छा, डिनर बहुत ही अच्छा हुआ था फ्रेंड। और matar mushroom है, चावल है और बूंदी का रायता, मेरा फेवरेट है बूंदी का रायता। और चावल, रोटी और थोड़ा बहुत सैलड कट कर लिया था। तो ये हमारा डिनर रहा था। मोमो हम लोगों ने ऑलरेडी खा लिया। तो आज का दिन काफ़ी ज़्यादा बिजी रहा था। मोमो है, बूंदी का रायता, मशरूम। तो देखिए हमारा मशरूम है, matar mushroom कितना यम्मी लग रहा है। दूसरी तरफ देखिए मैंने तड़का पैन लिया, उसमें मैं कड़वा तेल डाल रही हूँ, यानी मस्टर्ड ऑयल डाल रही हूँ।
और अभी रायते में छौंक लगाना बाकी तो देखिए मैंने इस, इसमें ले लिया है हींग और जीरा। तो मैं तेल गरम का हो गया तो मैं इसमें हींग और जीरा डाल दे रही हूँ और रायता में लगा लेंगे छौंका ताकि हमारा रायता खाने में और टेस्टी लगे। तो देखिए हमारा जो जीरा अच्छे से चटक गया है। तो अब देखिए मैं इसमें लगा दे रही हूँ छौंका। तो ये देखिए कितना अच्छा हमारा रायता बन के रेडी है। तो अब आप देख सकते हो फ्रेंड हमारा रायता देखने में कितना ज़्यादा यम्मी लग रहा है। और अब मैं इसमें थोड़ी सी धनिया पत्ती डाल दी हूँ। तो फ्रेंड अब आप देखिए इसका लुक कितना डिलीशियस लग रहा है रायता का, बूंदी के रायता का। तो फ्रेंड आइए आप भी हमारे साथ डिनर करिए। इसके बाद देखिए चावल भी बन चुका है, बूंदी का रायता भी बन चुका है और अब बस रोटियाँ बाकी हैं। तो देखिए इस तरह से मैं फूली फूली रोटियाँ बना ले रही हूँ। ये देखिए तो हमारी रोटियाँ भी बन के तैयार हैं। तो बस अब मैं कर लूँगी डिनर। और मैंने अपना कोई भी क्लीनिंग का रूटीन नहीं शेयर किया था। तो फ्रेंड आपको मेरा vlog कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। मिलती हूँ फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye friend.